क्या भारत की अगली लड़ाई चीन के साथ अफ्रीका में हो रही है? जानेंगे क्या है मामला, कैसे अफ्रीका को चीन के चंगुल से छीन लिया है भारत ने। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं। दरअसल अफ्रीका के एक नामचीन देश में एक प्रदर्शन चल रहा है और ये प्रदर्शन काफी भयानक रूप ले रहा है, जिसे रोकने में कहीं न कहीं भारत ने एक बड़ी मदद भी भेजी है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने कई सारे बड़े ऐलान किए हैं। 14 बिलियन डॉलर, इसके अलावे ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी। आखिर अफ्रीका में चल क्या रहा है? तो वहीं दूसरी तरफ एक ऐसी खबर आ रही है जिसे सुनकर आप कहेंगे कि पाकिस्तान ने क्या खा लिया है। इसलिए क्योंकि पाकिस्तान ने सीधे सीधे अमेरिका को धमका दिया है, तुम्हारी नहीं सुनेंगे। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर देशों का समूह देख रहे हैं, महादेश, और ये महादेश कौन है? अफ्रीका। अफ्रीका में छोटे बड़े कई देश हैं और आज की डेट में अफ्रीका, साउथ अफ्रीका भारत के पक्ष में जाता हुआ दिख रहा है। एक जमाना था जब यहाँ पर चाइना का सिक्का ही चलता था और अभी की स्थिति ये हो गई है कि चाइना को बोलना पड़ रहा है कि तुम हम तो भाई हैं। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, वांग यी ने अभी हाल फिलहाल में एक स्टेटमेंट दिया है। वांग यी कौन? तो ये चाइना के विदेश मंत्री। चाइना के विदेश मंत्री ने कहा कि भैया तुम तो हमारे दोस्त हो, भाई हो, और हम जल्दी ही आपके साथ मिलकर एक बार फिर से समिट आयोजित करेंगे। चाइना ने काफी लंबे समय से समिट आयोजित करना बंद कर दिया था अफ्रीका के साथ। कारण क्या था? इतने बड़े देश में चाइना ने पैसे तो लगा दिए, अब पैसे लगाने के बाद उसे यहाँ से मुक्ति नहीं मिल रही है, या ये कहें कि मुनाफे पे मुनाफा नहीं मिल रहा है। जो सोच कर चाइना ने यहाँ पैसे लगाए वो पैसे डूबते हुए नजर आ रहे हैं। एक तो इनके संसाधनों पर कब्जा करना, आंशिक तौर पर संसाधनों से इन्हें फायदा मिला क्योंकि यहाँ के गोल्ड माइंस और मिनरल्स के माइंस से कई सारी चीजें ट्रांसफर भी हुई। हालांकि अभी एक समस्या आ गई है लाल सागर में हूती विद्रोहियों की वजह से, अब यहाँ से मंगवाना बड़ा खर्चीला पड़ रहा है चाइना के लिए। पर कुछ देशों ने चाइना के लोन को अदा करने से ही मना करना शुरू कर दिया और अब चाइना के साथ धीरे धीरे पल्ला झाड़ना भी शुरू कर दिया। तो चाइना ने थोड़ा सबमिट करना इनके साथ कम कर दिया, पर अचानक से चाइना का प्यार जागा है और ये कहने लगे हैं कि तुम तो हमारे भाई हो। हालांकि जब जब ये किसी को भाई कहते हैं तब तब वो भाई डूब जाता है। अभी भाई कहने के पीछे एक बहुत बड़ा कारण है और कारण क्या है? भारत की सॉफ्ट पावर। भारत की सॉफ्ट पावर की एक झलक चाइना को मिला है डब्ल्यूटीओ में। डब्ल्यूटीओ में चाइना को एक बहुत बड़ा सबक मिला और ये सबक मिला कि उसके हाथों से साउथ अफ्रीका निकल चुका है। डब्ल्यूटीओ में चाइना ने एक प्रस्ताव दिया था, अगर आपको याद हो। इस प्रस्ताव में चाइना ने कहा था कि इन्वेस्टमेंट को भी डब्ल्यूटीओ के दायरे में लाना चाहिए। जाहिर तौर पर टारगेट उसका भारत था, लेकिन भारत ने कहा कि नहीं जी, इन्वेस्टमेंट एक अलग मुद्दा है और इन्वेस्टमेंट डब्ल्यूटीओ के अंदर नहीं आ सकता है। भारत का साथ किसने दे दिया? साउथ अफ्रीका ने दे दिया। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, इस चीज ने एक बहुत बड़ा झटका दिया चाइना को और ये बात समझा दिया कि चाइना से अलग होता हुआ दिख रहा है साउथ अफ्रीका और साउथ अफ्रीका भारत के साथ जाता हुआ दिख रहा है। भारत अफ्रीकी देशों को अपने पाले में लाने के लिए कई चीजें कर रहा है। स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं आप, ये जो तस्वीरें हैं ये तस्वीरें नाइजीरिया के अंदर से आ रही हैं और नाइजीरिया में फूड क्राइसिस हो चुका है, चावल की मारामारी हो रही है। नाइजीरिया के लोग सड़क पर उतर गए हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं बड़े पैमाने पर कि आप हमें खाना दीजिए और इस तरीके से जो महंगाई बढ़ी है इस महंगाई को कंट्रोल कीजिए। हालांकि दो वजह है, पहली बात तो ये है कि नाइजीरिया की सरकार ने पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ा दिए हैं। तेल का दाम जहां बढ़ता है वहां बाकी चीजें वैसे ही महंगी हो जाती हैं, क्योंकि यातायात में फिर वो ढुलाई खर्च और तेल का खर्च मिलकर ज्यादा बड़ा हो जाता है, तो महंगाई में असर दिखना शुरू हो जाता है। दूसरी चीज ये है कि भारत चावल एक्सपोर्ट करता है, इस पर भारत ने भी बैन लगा कर रखा हुआ था और नाइजीरिया में भी इस बार अफ्रीकी देशों में भी चावल का उत्पादन अच्छा नहीं हुआ है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन का असर हर जगह देखने को मिल रहा है। वैसे तो भारत ने अपने देश से चावल को एक्सपोर्ट में बैन इसीलिए लगाया था, जिस तरीके के नज़ारे नाइजीरिया में दिख रहे हैं वैसे नज़ारे कहीं अपने देश में न दिखने लगे। जाहिर तौर पर हर देश को अपनी सुरक्षा करने का हक है, पर अब गवर्नमेंट ने पहले तंजानिया और तंजानिया के बाद अब अफ्रीकी देशों में भी चावल के नॉन बासमती चावल के एक्सपोर्ट पर हामी भर दी है। तंजानिया को तीस हजार टन चावल भेजा गया नॉन बासमती, तो वहीं अब धीरे धीरे अफ्रीकी देशों में, जिसमें नाइजीरिया भी शामिल है, उसे भी भेजा जा रहा है भारत के द्वारा। नाइजीरिया को लेकर भारत बहुत एक्टिव है। स्क्रीन पर मिंट की एक खबर देख सकते हैं। नाइजीरिया से भारत ने कथित तौर पर वादा किया था कि हम चौदह बिलियन डॉलर का निवेश करेंगे और नाइजीरिया ने भी कहा था कि आप एकदम श्योर रहिए, कोई दिक्कत नहीं, आपको रिटर्न बहुत अच्छा मिलेगा। अब सवाल ये उठता है कि भारत क्यों कर रहा है? नाइजीरिया को भारत हथियार भी बेचना चाह रहा है। कुछ हथियारों के लिए भारत ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी देने को भी तैयार है। कारण साफ है, अफ्रीका में नाइजीरिया वो देश है जो अफ्रीकी देशों में एक बड़े वर्ग का देश के अंदर आता है, संपन्न देश है। और नाइजीरिया अगर किसी हथियार की खरीद करता है तो बाकी जो अफ्रीका के देश हैं वो उसे फॉलो करते हैं। यही वजह है कि भारत नाइजीरिया में हथियारों की सेल करके इस मार्केट में अपनी जगह बनाना चाह रहा है। खैर, धीरे धीरे भारत इसमें सफल भी हो रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, भारत ने 150 कंपनियां यहां पर स्थापित कर ली हैं, 27 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है। इसके अलावे भारत और भी ज्यादा इन्वेस्टमेंट करना चाह रहा है। पर इन सब के बीच में भारत को ये भी ध्यान रखना होगा कि जो निवेश भारत लगा रहा है उस निवेश को रिटर्न ले सके, इसलिए रिटर्न ले सके क्योंकि जिस तरीके से अफ्रीका के देशों में कभी तख्ता पलट हो जाता है, कभी गृह युद्ध चलता रहता है, ऐसे में निवेश के फंसने के भी बहुत ज्यादा चांस है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान ने अब जाकर अमेरिका को धमकी दे दी है। बिल्कुल सही सुना आपने, पाकिस्तान की ही बात हो रही है। और किसके लिए? ईरान के लिए। वो ईरान को जोड़ने वाली 80 किलोमीटर लंबी पाइपलाइन का निर्माण कार्य जारी रखना चाहता है, चाहे अमेरिका इसे पसंद करे या ना करे। इसे पाकिस्तान की अमेरिका को धमकी की तरह देखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि अमेरिका ने दो टूक लहजे में कहा है, अगर कोई देश उसकी मंजूरी के बिना ईरान से गैस खरीदता है, किसी दूसरे तरह का नया व्यापार शुरू करता है, तो उसे प्रतिबंधों का सामना करना पड़ेगा। हालांकि पाकिस्तान उन प्रतिबंधों की परवाह किए बिना ईरान के साथ व्यापार पर जोर दे रहा है। पाकिस्तानी पेट्रोलियम मंत्रालय ने शहबाज शरीफ कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद ईरान को जोड़ने वाली पाइपलाइन के 80 किलोमीटर के खंड पर काम आगे बढ़ाने की योजना बनाई है। पाकिस्तान ने चेतावनी दी है कि अमेरिका जैसे तीसरे पक्ष से किसी भी आपत्ति की कोई जगह नहीं है। 1990 के दशक में 7.5 बिलियन डॉलर की ये परियोजना पहले से ही काफी देर हुई है। अब भारत भी इसमें शामिल था, लेकिन भारत इससे हट चुका है। पाकिस्तान एक तरफ जुर्माना और एक तरफ बैन के बीच में फंसा हुआ था। ऐसे में अब यहाँ पर पाकिस्तान ने अमेरिका के खिलाफ जाकर भी इसे पूरा करने का निर्णय लिया है। वैसे आपको क्या लगता है, इन सब मामले में आपकी क्या राय है? कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।